हम्म? चलिए, good evening everyone, welcome to this particular session. Sunday special class में स्वागत है आप सभी का। तो सबसे पहले तो आपको पता है क्या करना है, पूरी तरह से अटेंटिव हो जाओ सारे student. Good evening, good evening, good evening to all, a very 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 good evening to all of you. उम्मीद करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छा हूँ और बिल्कुल मजे के साथ आज के सेशन को हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। सबसे पहले तो फटाफट फटाफट लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने फ्रेंड सर्कल के साथ, जो पढ़ने वाले बच्चे हैं उनके साथ में आज के सेशन को शेयर कर दो ताकि वो लोग भी जुड़ जाएँ। Good evening, thank you. Wow, चलिए सारे स्टूडेंट्स पूरी तरह से अटेंटिव हो जाएँगे अपना 100% देने के लिए, एक एक चीज को केयरफुली सुनेंगे, समझेंगे and the most important things, हर एक चीज को समझेंगे, बिकॉज आप अगर अटेंशन नहीं दोगे तो मुझे पढ़ाते कैसे आएगा यार। I won't be able to teach if you don't pay attention. So चलिए मजे के साथ स्टार्ट करते हैं। Good evening to all. देखिए भाई, कल मैंने आप लोगों से कहा था कि आज कुछ इंटरेस्टिंग चीजों पे हम डिस्कस करेंगे, तो आइए करते हैं। देखिए, आपको कल मैं कुछ जो भी चीजें बता रहा था, whatever I was teaching, one thing that I was telling you कि आपका रीडिंग अगर अच्छा होता है ना तो आप लैंग्वेज को बहुत अच्छे समझते हैं, ठीक है। तो एक तो रीडिंग को हम लोग इंपॉर्टेंस दे रहे थे, साथ ही साथ मैंने सेल्फ कॉन्फिडेंस के बारे में आपको कुछ चीजें आपको बताई थी, आज उसी पर नेक्स्ट लेवल की चीजें मैं आप आपको बताने वाला हूँ, ध्यान देना है थोड़ा सा। आइए सबसे पहले तो करते हैं धांसू वाली practice, क्योंकि आपको पता है मैं बिना practice के कोई भी सेशन मेरा स्टार्ट नहीं करता हूँ। What I personally believe that practice is everything. If you are regularly practice, putting your 100% efforts and trying to speak everything in English, then nothing looks tough. Everything is easy when you know the right strategy to learn. So let's get started everyone. सबसे पहले मैंने कहा वहाँ मत जाओ, तुरंत बोलो English में, स्पीक इंस्टेंटली, वहाँ मत जाओ, डोंट गो देयर. आपको वहाँ जाना पड़ेगा, come on, you will have to go there. जब भी कोई काम करना पड़ेगा तो विल हैव टू लगता है, ऐसा दिमाग में क्लिक करो। रवि क्रिकेट खेला करता था, कोई काम आप किया करते थे, habit of past, used to, Ravi used to play cricket. मेरे पास कुछ नहीं था, आई हैड नथिंग। जब आप कहोगे मेरे पास कुछ नहीं है, आई हैव नथिंग। मेरे पास कुछ नहीं होगा, I will have nothing. Okay, आपके पास सब कुछ होगा, आपके पास सब कुछ होगा, आपके पास सब कुछ होगा, यू विल हैव एवरीथिंग।
आपके पास सब कुछ था, you had everything. आपके पास सब कुछ है, you have everything. You have, you will have and you had. ठीक है, आपको सोचना चाहिए, क्या कहेंगे बोलो? आपको सोचना चाहिए, you should think. फिर से बोलो, आपको सोचना चाहिए, you should think. आपको बोलना चाहिए, you should speak. आपको इस बारे में बोलना चाहिए, you should speak about it. फिर से बोलो, you should speak about it. मुझे बोलना पसंद है। एक एक सेंटेंस की वैल्यू करना है दोस्त, एक एक सेंटेंस की जो मैं पूछ रहा हूं ना, whatever I am asking you, just try to speak with me. I know some of you must be confused कि भाई ये क्या सर हमसे बनता नहीं, हम कैसे बोले। अभी टर्म मैंने यूज किया सम ऑफ you, इससे बहुत सारी चीजें आप बना सकते हो। हर जगह english को नोटिस करो। सम ऑफ you आप में से कुछ, एनी ऑफ you आप में से कोई, नन ऑफ you आप में से कोई भी नहीं। ठीक है, तो सम, एनी, नन, ये तीनों हमारा हो गया। ठीक है ना, ऐसे देखो, सम ऑफ अस हम में से कुछ, एनी ऑफ अस हम में से कोई, नन ऑफ अस हम में से कोई भी नहीं। ऐसे ही आप बना दो, सम ऑफ देम उनमें से कुछ, एनी ऑफ देम उनमें से कोई, none of them, none of them का मतलब क्या हो जाएगा, उनमें से कोई भी नहीं। तो ऐसे sentences बनाते आना चाहिए आप। ये एक्चुअल में सेंटेंस नहीं है, ये फ्रेजेस थे आपके, ठीक है ना। अभी आप इधर ध्यान दो, मैंने कहा आप में से कुछ लोग जो है थोड़ी सी प्रॉब्लम फेस कर रहे होंगे, some of you must be facing some problem, but इसका मतलब ये नहीं कि आप बोल नहीं सकते, but that does not mean you can't speak. अगर आप कोशिश करो तो आप कुछ भी बोल सकते हो। If you try you can speak anything, if you try you can speak anything. Come on, मुझे आपको वहां जाना चाहिए, आई आपको वहां जाना चाहिए। एक एक स्टूडेंट का अटेंशन चाहिए मुझे, आपको वहां जाना चाहिए। क्या कहोगे english में? You should go there. अब इन दो सेंटेंस को देखना, मैंने कहा आपको वहां जाना चाहिए और english सीखनी चाहिए, क्या कहोगे? You should go there and learn English. आपको वहां जाना चाहिए और english सीखनी चाहिए, क्या कहोगे? You should go there and learn English. मैं तैयार हूं english सीखने के लिए, क्या कहोगे? मैं तैयार हूं english सीखने के लिए, I am ready to learn English. मैं तैयार हूं पढ़ाई करने के लिए, I am ready to study. मुझे पता है कैसे पढ़ाई करनी है, I know how to study. जब भी जो चीज आपको पता है, आपने कहा मुझे पता है कैसे तैरना है, I know how to swim. मुझे पता है कैसे खाना पकाना है, I know how to cook food. मुझे पता है क्या पकाना है, I know what to cook, I know what to cook. मुझे पता है क्या पकाना है क्या नहीं पकाना है, I know what to cook what not to cook. एक बार बोलकर देखो, I know what to cook, what not to cook. मुझे पता है क्या बोलना है क्या नहीं बोलना है। I know what to speak, what not to speak. मुझे पता है क्या लिखना है क्या नहीं लिखना है। I know what to write, what not to write. मुझे पता है क्या सुनना है क्या नहीं। I know what to listen, what not to listen. What to listen क्या सुनना है, what not to listen क्या नहीं सुनना है। ठीक है, तो मुझे पता है क्या करना है क्या नहीं करना है। I know what to do, what not to do. मुझे पता है क्या बोलना है क्या नहीं बोलना है। I know what to speak, what not to speak. मुझे पता है क्या लिखना है क्या नहीं लिखना है। I know what to write, what not to write. आपको लिखना चाहिए, you should write, you should write. आपको sentences बनाने चाहिए, you should make sentences. आपको sentences बनाने पड़ेंगे, you will have to make sentences. आपको वहां जाना पड़ेगा, I will, you will have to go there. मैं वहां जाया करता था, I used to go there. मैं english बोला करता था, I used to speak English. फिर से बोलो, I used to speak English. आपके पास समय है, आपके पास समय है लेकिन मेरे पास नहीं है। You have time but I don't have. You have time but I don't have. ठीक है, अब थोड़ी सी practice मैं इसकी करवा रहा हूं दो मिनट के लिए, सारे स्टूडेंट पूरा अटेंशन देना। सम ऑफ you, आप में से कुछ, आप में से कुछ कल एब्सेंट थे, क्या कहेंगे english में? Some of you, come on, आप में से कुछ कल एब्सेंट थे। Some of you were absent yesterday. आप में से कुछ वहां जा सकते हैं। Some of you can go there. अब क्वेश्चन उठता है क्या सर ये सब्जेक्ट के रूप में यूज होता है? जी नहीं, ये सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट दोनों के रूप में यूज होता है। जैसे मैंने वहां आप में से कुछ लोगों को देखा, I saw some of you there. दोनों sentence को ध्यान से देखो, ए और बी। ए में सम ऑफ you जो है, it is working as a subject. At the same time in sentence B, some of you working as an object. तो जितने भी वर्ड्स यहां लिखे हैं ये सारे के सारे आपके प्रोनाउन हैं and they are working as a pronoun, so don't worry guys. यहां पर इनको आप as a subject, as a object दोनों तरीके से यूज कर सकते हो। अच्छी बात यह है कि सब्जेक्ट में भी वही यूज होगा जो ऑब्जेक्ट में होगा, ऐसा कोई चेंजेस नहीं होगा। जैसे सम ऑफ अस को सब्जेक्ट में भी सम ऑफ अस लिखोगे और ऑब्जेक्ट में भी सम ऑफ अस लिखोगे, है ना। तो ऐसा कोई टेंशन लेने वाला बात नहीं है ना। चलो चलो आगे देखते हैं। मैंने कहा आप में से कुछ स्टूडेंट बहुत ही क्रिएटिव है, some of you are very creative. आप में से कुछ स्टूडेंट्स, तो some of students among you, है ना, यहां पर सिचुएशन और भी बदल जाएगी। मैंने क्या पूछा, आप में से कुछ स्टूडेंट्स बहुत ही क्रिएटिव है, है ना, ये sentence है आपका। अब आपसे कहा कि इसको english में बनाओ, तो इसको english में बनाने का ट्रिक क्या है? मैंने कहा सम ऑफ स्टूडेंट्स मतलब स्टूडेंट्स में से कुछ, अमंग यू, अमंग यू मतलब आपके बीच में, some of students among you are very creative, are very creative. मैं उनकी क्रिएटिविटी की रिस्पेक्ट करता हूं, respect their creativity. Some of you are very intelligent, आप में से कुछ बहुत इंटेलिजेंट है। एनी ऑफ यू, आप में से कोई, आप में से कोई वहां गया था, any of you went there. आप में से कोई यहां आया था, any of you came here. आप में से किसी ने ये काम किया है, any of you has done this work. याद रखना एनी ऑफ यू के बाद सिंगुलर वर्ब लगेगी, सम ऑफ यू के बाद प्लूरल वर्ब लगेगी, नन ऑफ यू के बाद भी सिंगुलर वर्ब लगेगी। आप में से कोई भी वहां नहीं गया, none of you, none of you, आप में से कोई भी वहां नहीं गया, none of you did not go there. और आप में से सभी वहां गए तो एक और बना सकते हो आप, all of you, all of you went there. आप में से सभी यहां आए, मैं बहुत खुश हूं। All of you came here, I am very happy, I am very happy that you all of you came here, है ना। तो इस तरीके से ऑल ऑफ यू, ऐसे ही ऑल ऑफ अस ये भी बना सकते हो, हम में से सभी, ऐसे ही ऑल ऑफ देम उनमें से सभी, ठीक है। तो ये इस तरीके से आपका बनता है, all of you, all of us, all of them. एक बार फिर से बोलने की कोशिश करो, all of you, all of us and all of them, ठीक है। तो ये आपका इस तरीके से बनता है, ये इसकी स्ट्रेटजी है, ये इसकी प्लानिंग है, ये इसका पैटर्न है। क्योंकि जब तक आप समझोगे नहीं ना तब तक चीजें आपको समझ में नहीं आएंगी, ठीक है ना। व्हाट आई पर्सनली बिलीव कि आप चीजों को समझ के स्टडी करें, व्हाट आई पर्सनली बिलीव कि आप एक एक चीज पर फोकस करें। चलिए मैं <clears throat> आपको और भी sentences पूछता हूं। कोई भी कल घर पर नहीं था, आप में से कल कोई भी घर पर नहीं था, none of you was at the home yesterday. आप में से किसी ने भी उसे कॉल नहीं किया, none of you did not, none of you made him call. At least आपको तो करना चाहिए था, at least you should have made him call, but none of you made him call. That is the biggest problem that you have made and that's why I am angry at you. All of you were absent yesterday. आप में से कल सभी जो है थे एब्सेंट थे, राइट। चलो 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 नाउ सो ये आपका पैटर्न है। सम ऑफ अस, हम में से कुछ, हम में से कुछ, इनकी hindi नहीं लिख रहा हूं मैं, hindi आप लिखते चलना। सम ऑफ अस, हम में से कुछ, uh, हम में से कुछ इस काम को कर सकते हैं। Some of us can do this work. आप में से कुछ इस काम को कर सकते हैं, some of you can do this work, है ना। और उनमें से कुछ इस काम को कर सकते हैं, some of them can do this work. कुछ लड़क, लड़कों में कुछ इस काम को कर सकते हैं, some of the boys can do this work. तो जो भी आप जिसके साथ भी लगाना चाहो, some of, any of, none of, all of, सबके साथ लग जाता है, ठीक है ना। चलिए, एनी ऑफ अस, हम में से कोई, हम में से कोई वहाँ जा रहा है, any of us is going there. हम में से कोई, अ, उसकी मदद कर रहा है, any of us is helping him. मुझे नहीं पता कौन, हम में से कोई उसकी मदद कर रहा है, क्या कहोगे? Any of us is helping him. और वह हम में से किसी की मदद ले रहा है, he is taking help from any of us. Now you can say take help from मतलब होता है किसी से मदद लेना, टेक हेल्प फ्रॉम मतलब किसी से मदद लेना, तो ही इज टेकिंग, आईएनजी लगेगा, he is taking help from any of us, हम में से किसी से वो मदद ले रहा है। चलो इसी तरीके से देखो, नन ऑफ अस, हम में से कोई भी नहीं, हम में से कोई भी इस काम को नहीं कर सकता है। None of us can do this work, none of us can do this work, ठीक है। और ऑल ऑफ अस, हम में से सभी इस काम को कर सकते हैं। आप, आप, आप हम सबकी मदद कर सकते हैं, you can help all of us, you know, um, आप सभी वहाँ जा सकते हैं, ऑल ऑफ अस, uh, हम सभी वहाँ जा सकते हैं, all of us can go there. Some of them, उनमें से कुछ, मैंने देखा था उनमें से कुछ को, I saw some of them, मैंने देखा था उनमें से कुछ को जो, uh, डांस कर रहे थे। I saw some of them there, uh, they were dancing, they were dancing. Any of them उनमें से कोई, नन ऑफ देम उनमें से कोई भी नहीं, ऑल ऑफ देम उनमें से सभी। तो बेसिकली फंडा क्या है बॉस, कोई बहुत बड़ा फंडा नहीं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, I am explaining you very simple concept कि भैया some of, any of, every of, ठीक है। ये देखो some of, any of, none of, all of, every of, अगर ये आपके आ रहे हैं तो इसके बाद में आप जो है यू लगा सकते हैं, इसके बाद अस लगा सकते हैं, देम लगा सकते हैं, या फिर आप चाहे तो कोई नाउन भी लगा सकते हैं। जैसे देखो नाउन कैसे, एनी ऑफ बॉयज, लड़कों में कोई, सम ऑफ बॉयज, लड़कों में कुछ, ऑल ऑफ बॉयज, लड़-, लड़कों में सभी, नन ऑफ द बॉयज, लड़कों में कोई भी नहीं। आप देख सकते हैं any of boys, some of boys, all of boys, none of boys. अब बॉयज की जगह गर्ल्स लिख दो, कॉपीज लिख दो, पेंसिल्स लिख दो, स्कूल्स लिख दो, टीचर्स लिख दो, जो आपको लिखना है लिख दो, इट्स योर चॉइस, है ना। चलो आ जाओ। तो मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि कोई भी चीज़ टफ नहीं है, कोई भी चीज़ डिफिकल्ट नहीं है, सारी चीज़ें ईजी हैं, आसान है। द थिंग इज दैट कि आपको जो है समझ के पढ़ना है। और जिनको ये टॉपिक अभी समझ में नहीं आया ना, जो मैंने अभी समझाया है, टेंशन मत लो, ये यूट्यूब पर मैं पढ़ा रहा हूँ, तो just after the session it will be uploaded, तो आप देख लेना, कोई दिक्कत नहीं। या फिर आप वीडियो को रिवर्स करके देख लो, शुरू से देख लो एक बार सेशन को जहाँ से स्टार्ट हुआ था। अभी कुछ ज़्यादा सेशन गया नहीं, कुछ, आ, सात आठ मिनट से तो पढ़ा रहा हूँ मैं आपको। ओके, पूरी तरह अटेंटिव हो जाओ। मैं करवा रहा था आप लोगों को practice session. Practice session में आपको पता है क्या होता है, we simply ask the questions और आपको उनको आंसर करना होता है। चलिए, मैंने आपसे कहा मैं तैयार हूं, क्या कहोगे? I am ready. आप जिस काम के लिए तैयार हो उस काम के लिए टू लगता है। जैसे आपने कहा मैं english सीखने के लिए तैयार हूं, I am ready to learn English. मैं खाना खाने के लिए तैयार हूं, I am ready to eat food. मैं पढ़ाई करने के लिए तैयार हूं, I am ready to study. मैं आपकी मदद करने के लिए तैयार हूं, I am ready to help you. मैं कुछ नया बोलने के लिए तैयार हूं, I am ready to speak something new. मैं कुछ नया पढ़ाने के लिए तैयार हूं, I am ready to teach something new, है ना। तो इस तरीके से आपका बनता है। आपको बोलना चाहिए, you should speak. आपको कुछ नया सीखना चाहिए, you should learn something new. फिर से बोलो, you should learn something new. आपको कुछ नया सीखने की जरूरत है, you need to learn something new. आपको पढ़ाई करने की जरूरत है, you need to study. मैं पढ़ाई किया करता था, आई यूज्ड टू स्टडी। जो भी आपके दिमाग में सेंटेंस आते हैं, सबसे पहले तो feel relaxed and start translating everything that comes in your mind. हमारे पास वैरायटीज ऑफ sentences है, जो भी आपके दिमाग में आए, whatever comes in your mind, just try to speak it out. Okay, अभी तक जो जो सेशंस आपको हमने पढ़ाए हैं वो सारे के सारे सेशंस को उपयोग करो। अभी तक जो जो चीजें मैंने आपको पढ़ाई है उसका एक बिट रिवीजन करवा रहा हूँ, छोटा सा ध्यान देना सारे के सारे student. I have taught you the uses of to be, and with the help of this to be, uh, we just make to have been that I have taught you. Now the small concept that that is to have, to have से बनने वाला to have had, <clears throat> ये भी मैं आपको पढ़ा चुका हूं। तो ये चार चीजें हम लोगों ने बेसिक english में पढ़ी है। Now when we talk about the verb of to be, then there is a simple structure that we have to follow. It's is am are plus object. In the past we have was and were plus object, and in future we have will be plus object. ठीक है, when you say वो मेरा भाई है, he is my brother, वो मेरा दोस्त है, he is my friend. Can I have water? <clears throat> Now what we are doing, see, I'm not teaching you anything here. I'm just simply making you practice the things that we have done. <clears throat> I'm having some issues in my throat, but still I'm managing because I know that I'm here to teach you on Sunday's class. Yaar, I can't miss this. This is very special class for all those students who actually wait especially for Sunday, क्योंकि उनको पता है कि Sunday और Saturday दो दिन live class पढ़ने को मिलेगा. And that's why. <clears throat> नहीं तो आज मैंने सोचा था कि आज नहीं पढ़ाऊंगा, गला मेरा गड़बड़ है, Okay, मैंने कहा वो घर पर है, तो क्या कहोगे English में? He is at the home. वह घर पर है, he is at the home. वो दो दिन से घर पर है, he has been, come on, in English you would say he has been at home for 2 days. He has been at home for 2 days. In English when you say he has been at home for 2 days. मैं इस शहर में 10 साल से हूं। मैं इस शहर में 10 साल से हूं। English में क्या कहेंगे? I have been in this city for 10 years. मैं इस शहर में 10 साल से था। पास्ट में कहेंगे I had been in this city for 10 years. और मैं इस शहर में 10 साल से होऊँगा। I will have been, come on, I will have been in this city for 10 years. एक बार बोलकर देखो आप सभी, I will have been in this city for 10 years. इसी तरीके से जो चीज आपके पास है, आपने कहा उसके पास एक कार है, he has a car. उसके पास एक कार थी। ये जो उसके है ना, ये एस है, एस का मतलब होता है सब्जेक्ट। ओ जो लास्ट में लिखा है, this is actually object, and there is a huge difference between subject and object. Subject is someone और something that works, the, that perform the action. ठीक है, वो उस पर्टिकुलर, uh, कार्य में मेन होता है, that's the actually the subject, है ना। अभी मैं सिंपली रिवीजन करवा रहा हूं आप लोगों को ना, जो आपने पढ़ा है। <coughs> Sorry, so this is the thing that we are learning. तो मैंने कहा भाई मेरे पास टाइम है, I have time. मेरे पास टाइम था, पास्ट में क्या बोलोगे? I had time. And in future you would say मेरे पास टाइम होगा, I will have time. Okay, that is the funda. Now here we have to have had. This is little bit complicated, but if you listen it and try to understand it, then it's going to be very easy. Now here, uh, you have to use has and have, and then had. Yes, two times you would say, sir, has have followed by had. How is it possible? Yes, everything is possible in English, and especially when I am teaching you, then everything is possible. मैंने कहा मेरे पास ये कार 2 साल से है। I have had this car for 2 years. In case if you find it confusing and little bit, uh, weird to speak, then on the place of had you can also use got. I've got this car for 2 years. I have got this car for 2 years, or you can say I have had this car for 2 years. This is 100% correct. In the past, you would say had and then again had. If you don't feel good to use had, had back to back, you know, I know it's a little bit weird to speak had, had back to back, but if you just, uh, don't want to use it, you can use got on the place of had. Uh, subject had, had object plus since oblique 4 plus time. मेरे पास ये कार 2 साल से थी, you would say I had had this car for 2 years, or you can say I had got this car for 2 years. And in future, of course, I will have had this car for 2 years. The same pattern we are going to follow. Uh, will have and then had plus object, then since oblique for plus time. So this is the pattern to use all this basic English in your spoken English. And what you need to do at the ground level is that just try to make sentence, uh, of all these structures. You would say, sir, uh, language, why we are learning through structures, why we can't learn without structures? So <clears throat> what I personally believe that when you know, uh, the structures, so you are not going to make mistake. And you can also correct yourself, because every time when you speak, nobody is there to correct you. But if you know the structures and grammar, so you can exactly correct yourself that where you are making mistake. मतलब आप अपने गुरु, अपने टीचर खुद बन जाते हो जब आप स्ट्रक्चर के थ्रू सीखते हो, ठीक है ना। तो मेरा जो बेस रहा है, हमारी जो पूरी टीम का बेस रहा है, persona इंस्टीट्यूट जिस, अ, आधार पे काम करता है वो है स्ट्रक्चर English का। और अभी तक with the help of this particular technique we have taught more than 1 lakh students across the country. So somehow we feel कि ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है इंस्टीट्यूट के लिए भी और आप सा-, सारे स्टूडेंट्स के लिए भी कि अभी तक हम लोग जिस पैटर्न में सीखते आ रहे हैं वो एक ट्रेडिशनल पैटर्न है। हम लोगों को एक ट्रेडिशनल पैटर्न से कह दिया जाता है कि बस 15 दिन का कुछ थोड़ा बहुत सेंटेंस बनाना सीख लो, फिर आप आओ स्टेज पर आप English बोलो। मेरे पास ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो ये कंप्लेन दूसरे कोचिंग इंस्टीट्यूट की करते हैं कि sir after attending 5 days demo class they just directly give you the mic and say now speak in mic in English. Sir मैं कैसे बोलूं, मैंने तो अपनी लाइफ में कभी English नहीं बोला है, you know. सो ये कॉमन प्रॉब्लम हर जगह हर स्टूडेंट फेस कर रहा है। So I, what I personally believe कि अगर आपको एक कॉन्फिडेंट English स्पीकर बनना है तो first you need to complete the basic English, you need to translate every single sentence that comes in your mind, and the most important things, once you start translating everything that comes in your mind, now just move on to practice, now just move on to practice and then you can start speaking. So एक प्रोसीजर होता है जो फॉलो करता है, और बिना प्रोसीजर के जाओगे ना तो English वही फिर से, देखो 100 लोगों को अगर आपने पढ़ाया ना और 100 में से 10 सीख गए तो ये आपका रिजल्ट नहीं है, क्योंकि 10 तो 100 में ऐसे हैं ही जिन्होंने बहुत बार कोशिश करी है, गिरे हैं, पड़े हैं और वो जाकर माइक में कुछ ना कुछ बोल के निकल जाएंगे। तो आप बोलेंगे यार मैंने रिजल्ट दिया, आपने रिजल्ट नहीं दिया है। एक्चुअल में वो 100 में 10 ऐसे थे जिनको पहले से थोड़ा सा नॉलेज था। रिजल्ट तो तब आता है जब आपने 100 लोगों को पढ़ाया और वो 100 में से 99% जो है वो सब के सब सीख गए हैं और वो सब के सब बोल रहे हैं। That is the result actually. तभी तो मजा आता है यार काम करने का, है ना। चलिए <clears throat> काम करने से याद आया भैया, कोई इंटरेस्टेड हो तो आज, अ, मैं आपको डायरेक्ट आप मिलूंगा कब, अगले संडे और सैटरडे को। तो एक नया कोर्स लॉन्च हुआ है English विद खुशी एप्लीकेशन पर। ये हमारी नई एप्लीकेशन है English विद खुशी, ई के के नाम से आपको English विद खुशी आप प्ले स्टोर पर सर्च करोगे तो ये आपको मिलेगा हमारा एप्लीकेशन। इस एप्लीकेशन पर हमने नया कोर्स लॉन्च किया है जिसका नाम है 3 months complete spoken English course. इसमें बेसिक टू एडवांस सब कुछ आपको कंप्लीट करवा रहा हूं। मैं खुद इसमें क्लासेस लूंगा, सप्ताह में 6 डेज आपकी क्लास इसमें रहेंगी, जिसमें 5 डेज मैं लूंगा, एक दिन जो है खुशी मैम की क्लास होगी। और अच्छी बात यह कि अब ये ऑफर में चल रहा है, सिक्स फेब तक। तो कोशिश करें कि जो भी इंटरेस्टेड हो छः जनवरी, अ, छः फरवरी तक इस कोर्स को परचेस कर ले। बाद में आप परचेस करते हैं तो ये ऑफर नहीं मिल पाएगा। इसमें उन्नीस सौ निन्यानवे रुपये कोर्स है और कुछ फिफ्टी रुपीज़ इंटरनेट चार्जेस हैं। भैया इंटरनेट चार्जेस कंपलसरी पे करना होता है, इसलिए कुछ दो हज़ार पचास रुपये या दो हज़ार देख लेना वो क्या है उसका प्राइस एग्जैक्ट, एक कुछ इसका प्राइस जा रहा है। अगर आप बाद में परचेस करते हो then this would be the price of it. Internet charges कुछ अलग से इसमें पचास साठ रुपये रहेंगे, तो वो आपको पे करने होंगे। आपको जो भी कन्वीनियंट लगे, इंटरेस्टेड हो आप देख सकते हैं, टीम से कांटेक्ट करना चाहते हैं कर सकते हैं। चलो बाकी जानकारी मैं नहीं दे सकता, समय कम रहता है हमारे पास में, टीम से बात करना जिसको भी करना हो। चलिए अभी इधर ध्यान देना सारे स्टूडेंट्स को, I need your attention, one hundred percent attention. मैंने कहा मैं सोचता हूं, क्या आता है दिमाग में आपके? I think, I think, मैं सोचता हूं, I think, मैं समझता हूं, I understand. मैं एक स्टूडेंट हूं, I am a student. मैं दो साल से एक स्टूडेंट हूं, I have been a student for two years. I have been a student for two years. वो मेरा भाई है, he is my brother. वो एक अच्छा लड़का है, he is a good guy. वो शुरू से ही एक अच्छा लड़का है। He has been a good guy since beginning. बोलो एक बार, he has been a good guy, he has been a good person since beginning. वो बचपन से ही मेरा दोस्त है। He has been my friend since childhood. वह बचपन से ही मेरा दोस्त है। He has been my friend since childhood. वो बचपन से ही मेरा दोस्त था। He had been my friend since childhood. और वह बचपन से ही मेरा दोस्त होगा। He will have been my friend since childhood. मैं स्कूल में हूं, I am in school. क्या बोलोगे बोलो? मैं स्कूल में हूं, I am in school. ठीक है। मैं घर पर हूं, I am at home. मैं आपके साथ हूं, I am with you. मैं वहां जाना चाहूंगा, I would like to go there. मैं यहां आना चाहूंगा, I would like to come here. मैं तैयार हूं यहां आने के लिए, I am ready to come here. I am ready to come here. मैं तैयार हूं कुछ नया सीखने के लिए, I am ready to learn something new. I am ready to learn something new. मेरे पास ये बाइक दो साल से है। I have got this bike for two years, और you can say I have had this bike for two years. तो ये sentences को मल्टीपल टाइम जब आप बोलते हो ना, आपके टंग यूज टू हो जाती है। And once your tongue become habitual to speak all this things, सारी चीजें एकदम क्रिस्टल क्लियर आपको दिमाग में समझ में आना स्टार्ट हो जाती है। अगर मैं आपसे कहूं कि आपके पास समय है तो क्या होगा English में? Do you have time. अब आप कहोगे सर आपने कैसे पहचाना कि डू में बनेगा? भाई तुरंत समझ जाया करो, मेरे पास समय, I have time. क्या आपके पास समय है? तो do does आगे लगता है, सब्जेक्ट आता है, उसके बाद हैव लगता है, हैज नहीं लगता इसमें। क्या आपके पास समय है? Do you have time. क्या आपके पास कार है? Do you have car. क्या आपके पास बाइक है? Do you have bike. क्या आपके पास पैसे हैं? Do you have money. क्या आपके पास पैसे थे? तो यहां डिड लगेगा। क्या आपके पास पैसे थे? Did you have money. क्या कहेंगे बोलो? Did you have money. क्या आपके पास कार थी? Did you have car. क्या आपके पास बाइक थी? Did you have bike. क्या आपके पास नॉलेज था? Did you have knowledge. क्या आपके पास नॉलेज होगा? क्या आपके पास नॉलेज होगा? Will you have knowledge. क्या आपके पास स्किल्स होगी? Will you have skills. क्या आपके पास टैलेंट होगा? Will you have talent.
Okay, क्या रवि के पास पैसे हैं? Does Ravi have money? क्या रवि के पास पैसे थे? Did Ravi have money? क्या रवि के पास पैसे होंगे? Will Ravi have money? That is the way to translate. ठीक है ना? तो ऐसे sentences को बनाओ। मैंने कहा क्या आप english बोलते हो? Do you speak English? जब मैं आपसे पूछूंगा क्या आप english बोलते हो, do you speak English? क्या आपने english बोली? अब बोलोगे सर ये do you speak English तो डाइजेस्ट नहीं हुआ। भैया ये do you speak English tense का है, सिंपल के तीन, कॉन्टिन्यूस के तीन, परफेक्ट के तीन और परफेक्ट कॉन्टिन्यूस के तीन। ठीक है, यहां लगाओगे do and does, यहां लगाओगे did, यहां लगाओगे विल, यहां लगाओगे is, M और आर, यहां लगाओगे वॉज एंड वर, यहां लगाओगे आप will subject plus B, यहां लगाओगे आप हैज एंड have, यहां लगाओगे हैड और यहां लगाओगे will subject plus have. आप बनाओ सेंटेंस। क्या आप बोलते हो? क्या बनेगा english में? क्या आप बोलते हो? Do you speak? क्या आप समझते हो? Do you understand? क्या आप समझे? Did you understand? क्या आप समझोगे? Will you understand? क्या कॉमन दिख रहा है? V one, V one, V one तीनों में, ठीक है ना? क्या आप english बोलते हो? Do you speak English? क्या आपने english बोली? Did you speak English? क्या आप english बोलोगे? Will you speak English? क्या आप कुछ नया सीख रहे हो? Are you learning something new? Attention दो भाई। क्या आप कुछ नया सीख रहे हो? Are you learning something new? क्या आप कुछ नया बोल रहे हो? Are you speaking something new? क्या आप कुछ नया बोल रहे थे, रहे थे, रहे थे? क्या बोलोगे? जल्दी बोलो। क्या आप कुछ नया बोल रहे थे? Were you speaking something new? क्या आप कुछ नया बोल रहे होंगे? Will, will you be speaking something new? That's the way to work. ये तरीका है, ये पैटर्न, ये स्ट्रेटजी है। क्या आप पढ़ाई कर चुके हो? क्या बोलोगे english में? Have you studied? क्या आप पढ़ाई कर चुके थे? Had you studied? क्या पढ़ाई कर चुके होंगे? Will you have studied? ये इस तरीके से। क्या आप दो दिन से पढ़ाई कर रहे हो? Have you been studying for two days? अब देखो ना, सारे के सारे इंटरोगेटिव सेंटेंस बने जिनकी शुरुआत हेल्पिंग वर्ब से होती है, and when you answer them you have to answer by using yes and no. If I say do you live in Indore? Yes I do. No I don't. Do you help your friends? Yes I do. No I don't. Do you think about your future? Yes I do. No I don't. So what I am telling you कि ये बहुत ही सरल सा तरीका है चीजों को आंसर करने का। मैं अगर आपसे बोलूं do you speak Marathi? Yes I do. No I don't.
Do you help your friends? Yes I do. No I don't. Do you come here? Yes I do. No I don't. Do you go there? Yes I do. No I don't. Do you think about your future? Yes I do. No I don't. Do you make sentences? Yes I do. No I don't. Do you speak English? Yes I do. No I don't. So this is the way to work. जब ये तरीका, ये पैटर्न, ये स्ट्रैटेजी के साथ में आप ट्रांसलेट करोगे ना, you are not going to make any mistake dear students, क्योंकि आपके दिमाग के अंदर डाटा जो है करेक्ट वे में फॉर्म हो रहा है, है ना। ऐसे मैं आपसे पूछूँ क्या आप मुझे सुन रहे हो? Are you listening to me? हाँ जी मैं आपको सुन रहा हूँ। Yes I am, yes I am listening to you. Okay, क्या आप English सीख रहे हो? Are you learning English? क्या रवि English सीख रहा है? Is Ravi learning English? क्या आप English बोल रहे हो? Are you speaking English? क्या आप English बोलते हो? Do you speak English? क्या आप English पढ़ाते हो? Do you teach English? क्या आप English पढ़ा सकते हो? Can you teach English? क्या आप इस काम को कर सकते हो? Can you do this work? क्या आप वहाँ जा सकते हो? Can you go there? क्या आप यहाँ आ सकते हो? Can you come here? क्या आप यहाँ आने के लिए तैयार हो? Are you ready to come here? Are you ready to come here? तो ऐसे sentences को आप जब बैक टू बैक बोलोगे ना, आंसर होगा, practice होगी, चीजें समझ में आएँगी, आपको फील होगा कि आपने कुछ सीखा है, है ना। ये चीज अगर मैं आपसे पूछूँ, can you help me in this work? Yes I can help you. Come on, can you help me in this work? Can subject V one plus object. Could से तो बहुत सारे sentences पूछे जाते हैं, पास्ट के भी, प्रेजेंट के भी। प्रेजेंट में भी कुड का उपयोग होता है। जब आप किसी सामने वाले व्यक्ति से रिक्वेस्ट करते हो, could you help me, could you please move on, uh, could you please move there little bit, could you help me in this work, could you please tell me your name, तो इस तरीके से कुड का उपयोग होता है। Could प्रेजेंट टेंस और पास्ट टेंस दोनों में होता है, सिंपल पास्ट जब आप इसको इंटरोगेटिव बनाते हैं। मैंने कहा क्या तुम ये कर पाओगे? Will you be able to do this? क्या तुम ये कर पाओगे? Will you be able to do this? क्या तुम बोल पाओगे? Will you be able to do speak? क्या मुझे बोलना चाहिए? क्या कहोगे? Should I speak? क्या मुझे बोलना ही चाहिए? क्या कहोगे? Must I speak? क्या मुझे बोलना चाहिए? Ought I to speak? क्या मुझे बोलना पड़ता है? क्या मुझे बोलना पड़ता है? Do does आगे लगेगा। Do does subject plus have to. Do I have to speak? क्या मुझे बोलना पड़ता था? Did I have to speak? क्या मुझे बोलना पड़ेगा? Will I have to speak?
एक बार फिर से बोलो, क्या मुझे बोलना पड़ेगा? Will I have to speak. क्या मैं बोला करता था? यूज्ड आई टू स्पीक। क्या मुझे बोलने की जरूरत है? नीड आई टू स्पीक। और क्या मुझमें बोलने की हिम्मत है? डेयर आई टू स्पीक, है ना। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से वर्क कर रहा है। क्या आप english बोल सकते हो? Can you speak English? क्या आप english बोल सकते थे? Could you speak English? क्या आप english बोल सकोगे? Will you be able to speak English? क्या मुझे english बोलनी चाहिए? Should I speak English? क्या मुझे english बोलनी ही चाहिए? मस्ट I speak English, है ना। क्या मुझे english बोलनी चाहिए? Ought I to speak English? So this is the way. क्या आपको पढ़ाई करनी पड़ती है? Do you have to study? क्या बोलोगे बोलो? Do you have to study? हाँ, मुझे पढ़ाई करनी पड़ती है। Yes, I, I have to study. क्या आपको अपने फ्यूचर के बारे में सोचना पड़ता है? Do you have to think about your future? Hmm, क्या रवि को यहाँ आना पड़ता है? Does Ravi have to come here? क्या आपको उसकी मदद करनी पड़ती है? Do you have to help him? क्या आपको सुबह जल्दी उठना पड़ता है? Do you have to wake up early in the morning? बोलो तो एक बार, क्या आपको सुबह जल्दी उठना पड़ता है? क्या कहेंगे? Do you have to wake up early in the morning? आपने कहा हाँ मुझे सुबह जल्दी उठना पड़ता है। Yes I have to wake up early in the morning. नहीं नहीं मुझे नहीं उठना पड़ता। No I don't have to, no I don't have to wake up early in the morning. क्या आपको पढ़ाई करनी पड़ती है? Do you have to study? Yes I have to study. No I don't have to study. क्या आपको english सीखनी पड़ती है? Do you have to learn English? Yes I have to learn English. No I don't have to learn English. क्या आपको स्टेज पर आना पड़ता है? Yes I have to come on the stage. No I don't have to come on the stage. क्या आपको english, अ, पढ़ानी पड़ती है? Do you have to teach English? No I don't have to teach English. क्या आपको, अ, वहाँ जाना पड़ता है? Do you have to go there? No I don't have to go there. So this is the way to work, है ना। ये तरीका है, ये पैटर्न है, ये स्ट्रेटजी है। तो जब तक आप ये पैटर्न स्ट्रेटजी को नहीं समझ रहे हो, you are going to face some problem there. तो मैं इंसिस्ट करूँगा कि आप सही तरीके से सीखें। क्या आपको english बोलनी पड़ती थी? Did you have to speak English? क्या आपको वहाँ जल्दी जाना पड़ता था? Did you have to go there early in the morning? हाँ जी, मुझे जल्दी जाना पड़ता था। Yes I had to go there early in the morning. क्या कहोगे? Yes I had to go there early in the morning. Negative, no I didn't have to. क्या कहोगे बोलो? No I didn't have to go there early in the morning. आपको सोचना चाहिए, यू शुड थिंक। आपको बोलना चाहिए, यू शुड स्पीक। क्या बोलते हो? Do you speak. क्या आप बोलने के लिए तैयार हो? Are you ready to speak. क्या आप पढ़ाने के लिए तैयार हो? Are you ready to teach? हाँ मैं पढ़ाने के लिए तैयार हूँ। Yes I am ready to teach. मुझे पढ़ाना पसंद है, आई, uh, I like to teach. मुझे बोलना पसंद है, आई लाइक टू स्पीक। मैं बोला करता था, आई यूज्ड टू स्पीक। मैं वहाँ जाया करता था, I used to go there. मुझे वहाँ जाने दो, लेट मी गो देयर। यहाँ आओ और पढ़ाई करो, कम हियर एंड स्टडी। क्या कहोगे बोलो? यहाँ आओ और पढ़ाई करो, कम हियर एंड स्टडी। आपको यहाँ आना चाहिए और पढ़ाई करना चाहिए। क्या कहेंगे? You should come here and study. आपको यहाँ आना चाहिए और पढ़ाई करना चाहिए, क्या कहेंगे? You should come here and study. आपको वहाँ जाना चाहिए और उसकी मदद करनी चाहिए, क्या कहूँगा? You should go there and help him. फिर से बोलो, you should go there and help him. You should go there and help him. मैं उसकी मदद नहीं कर सकता, I can't help him. क्या मुझे उसकी मदद करनी चाहिए? क्या लगता है आपको, क्या मुझे उसकी मदद करनी चाहिए? Should I help him? Should I help him? Should I help him? आपको उसकी मदद अवश्य करनी चाहिए। You must help him, he is your friend, it is your responsibility to help him. Oh really? हाँ जी। क्या मुझे वहाँ जाना चाहिए? Should I go there? आपको वहाँ अवश्य जाना चाहिए, वो आपका दोस्त है। You must go there, he is your friend. और वहाँ जाना आपकी जिम्मेदारी है, and it is your responsibility to go there. ठीक है, it is your responsibility to go there. मैं जानता हूँ वहाँ जाना मेरी जिम्मेदारी, लेकिन मेरे पास समय नहीं है। I know it is my responsibility to go there, but I don't have time. But I don't have time. Understand the concept. जब आप ऐसे समझ के स्टडी करोगे ना, तो आप मिस्टेक के जो चांसेस वो कम कर दोगे, ऑटोमेटिक कम कर दोगे। आपको चीज़ें ना क्रिस्टल क्लियर तरीके से समझ में आना स्टार्ट हो जाएँगी। ठीक है, आप समझने लग जाओगे मुझे क्या बोलना है, क्या नहीं बोलना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, क्या समझना है, क्या नहीं समझना है ना, सारी चीज़ें आपको ऑटोमेटिक समझ में आएँगी। चलो, क्या मुझे वहाँ जाना चाहिए? बोलिए, should I go there? आपको वहाँ अवश्य जाना चाहिए, क्या कहेंगे? You must go there. आपको यहाँ अवश्य आना चाहिए, बोलिए, आपको यहाँ अवश्य आना चाहिए। You must come here, you must come here. आपको समय की वैल्यू अवश्य करनी चाहिए। You must value the time. फिर से बोलो, you must value the time. आपको यहाँ अवश्य आना चाहिए, you must come here. आपको अवश्य आना चाहिए, you must go there. आपको sentences अवश्य बनाने चाहिए, you must make sentences, you must make sentences. थोड़ा जल्दी करेंगे, हमारे पास में समय नहीं बचता है। हमारी क्लास कैसे ओवर होती है पता ही नहीं चलता यार, मतलब 45 मिनट से ऊपर हो गया हमारे सेशन को, पता ही नहीं चला। ओके, हम्म, टेंस कहाँ गए? अच्छा ये, अब आप देखो यहाँ पर जो भी मैंने अभी तक पढ़ाया आपको, टू बी करवाया, टू हैव करवाया, टू हैव बीन करवाया, टू हैव हैड करवाया, टेंसेस पढ़ाए, 12 मॉडल्स करवाया। अब इसके बाद में ना अब बारी आती है रैंडम sentences को पूछने की, है ना। रैंडम sentences से मेरा आशा है कि आपको है ना कुछ भी पूछा जाए, कुछ भी, तो आप है ना पूरी तरह से अटेंटिव रहना। आपको एक रियल फैक्ट बता रहा हूं मैं, रियल 100% फैक्ट। आप मूवीज देखने जाते हो, आपने देखा होगा कि कभी-कभी 2 घंटे की मूवी हमको पता ही नहीं चलती कैसे ओवर हो गई। 2-3 घंटे की मूवी हम बैक टू बैक देखते रहते हैं और फिर बाद में और बाप रे 3 घंटे हो गए देखते हो हमें। क्यों? क्योंकि हम लोग मूवी को पूरा एंजॉय करते हैं। ऐसे ही जब किसी सेशन को आप पूरा एंजॉय कर रहे हो, उसके अंदर दी हुई चीज को आप पूरा 100% समझ रहे हो, तो I guarantee कि वो आपको बोरियत लगेगा ही नहीं।
The same concept apply in the schools and colleges education. आपने देखा होगा स्कूल कॉलेज में भी कि कभी-कभी 40 मिनट का लेक्चर ऐसा लगता है 4 दिन से बैठे हैं, और कभी-कभी दो-दो घंटे का लेक्चर भी ऐसा लगता है बस अभी 2 मिनट पहले तो लेक्चर स्टार्ट हुआ था। तो it completely depends on your state of mind. आपके दिमाग की स्टेट ऑफ माइंड मतलब दिमाग की अवस्था पर डिपेंड करता है कि आपका ब्रेन उन चीजों को कैसे ले रहा है। If you are learning something, if you are getting something that I am teaching you, if I, if you are enjoying the thing, then you don't have to learn. फिर आपको सीखना थोड़ी है, आपको तो एंजॉय करना है। तो आओ एंजॉय करते हैं मजे के साथ में, सारे के सारे स्टूडेंट्स करेंगे एंजॉय। आइए मजे के साथ एंजॉय करते हैं, क्योंकि हमारी फिजिकल क्लास में मैक्सिमम स्टूडेंट का एक ही, एक ही, एक ही, एक ही, एक ही आता है, अ, कमेंट, बोले सर हम स्कूल की कॉलेज की, अ, के लेक्चर में ना 40 मिनट में भयंकर बोर हो जाते हैं, और यहाँ फिजिकल क्लासेस में दो-दो तीन-तीन घंटे बैठते हैं, पता ही नहीं चलता ऐसा क्यों सर, कोई जादू करते हो? कोई जादू नहीं करते दोस्त, हम सिर्फ और सिर्फ पूरी ईमानदारी, पूरी मेहनत, पूरी शिद्दत, पूरे 100% देकर पढ़ाते हैं, एंड that's why मजा आता है पढ़ने में। जहाँ पर पूरी तरह से टीचर और स्टूडेंट जो है अपना 100% दे रहा हो, रिजल्ट 100% निकलता है दोस्त। चलो आ जाओ मजे के साथ सीखते हैं। अभी तक जो भी हमने सीखा है ना, whatever we have learned, okay, मैं चाहूँगा कि आपसे, अ, उस पर बेस्ड में sentence पूछूँगा बैक टू बैक, आपको उनको आंसर करना, विद ऑनेस्टी करना है एक एक स्टूडेंट को। अ, क्या आप अभी कुछ कर रहे हो? बताओ क्या बनेगा English में? Are you doing something now? कुछ है इसलिए समथिंग लगाया हमने, है ना। अब इसको आंसर भी करो, हाँ जी मैं कुछ कर रहा हूँ, yes I am doing something. अगर नहीं कुछ कर रहा हो तो no no no, I am not doing anything. Point to be noted, something का एनीथिंग हो जाएगा नेगेटिव में, क्योंकि नेगेटिव सेंटेंस में कभी भी समथिंग नहीं लगता। This is very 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 important that if you say I'm not doing something, this is 100% wrong, because something is never used in negative sentence. On the place of something you have to say anything. So you would say I'm not doing anything. No, I'm not doing anything. No, I'm not doing anything. मैंने पूछा आपसे, are you doing something now? Yes, I'm doing something now. No, I'm not doing anything now. Are you listening? Yes, I'm listening. No, I'm not listening. Are you speaking? Yes, I'm speaking. No, I'm not speaking. पूरा अटेंशन दो एवरीवन. Attention, attention, attention. मैंने आपसे पूछा next sentence, can she pass this test? क्या वो इस टेस्ट को पास कर सकती है? क्या लगता है आपको? Answer it. Yes, she can pass this test. She is a good girl. She is a brilliant girl. मैंने तो सिर्फ इतना पूछा है, can she pass this test, but यहां आप अपनी ओपिनियन भी उसके बारे में दे रहे हो।
याद रखें, एक लाइन की बजाय तीन से चार लाइन, पांच लाइन में आंसर देने की कोशिश करें। आपको पता है यहाँ पर जब हम लोग फिजिकल क्लास में बच्चों को पढ़ाते हैं ना और ऑनलाइन में पढ़ाते हैं तो उनको एक ही चीज़ बताते हैं। मैं पता है फिजिकल क्लास में पढ़ाऊँ, मैं ऑनलाइन क्लास में पढ़ाऊँ, मैं यूट्यूब पर पढ़ाऊँ, मैं हर जगह पर जो चीज़ फैक्ट है वही बताता हूँ। आपको फिर बता रहा हूँ, अगर आप में से कोई एकलव्य स्टूडेंट है तो सुन लेना। आप क्या करना, जितने भी क्वेश्चंस आपको, सारे क्वेश्चंस तो आपको पता है कहाँ है, पीडीएफ आपको फ्री में अवेलेबल है। persona english के दो एप्लीकेशन है, english विद खुशी और persona english. इसको आप प्ले स्टोर से निकालें, उसमें स्टडी मटेरियल वाले ऑप्शन में जाए, फ्री में आपको सारे नोट्स मिल जाएंगे। आपको जो भी क्वेश्चंस दिए हैं उन सारे क्वेश्चंस को पढ़े, पढ़ने के बाद उसको आंसर करें। उसमें अगर लिखा है कि can she pass this test, answer दो yes she can pass this test, she is a brilliant girl and I believe she can. मैंने आपसे क्या पूछा, can she pass this test, आपने कहा yes she can pass this test, she is a brilliant girl, I know, I am sure she can pass this test. तो आपने उसको तीन से चार लाइन में आंसर किया है। So why have you answered in three to four lines? Because when you speak much you learn much. एक सिंपल सा फंडा है बॉस, अगर आप ज्यादा बोलोगे आप ज्यादा सीखोगे। और जहां आपने बोलने में कंजूसी करी, if you think कि मैं कम बोलूंगा लेकिन अच्छा बोलूं, ऐसा नहीं होता दोस्त। यहां पर आपको क्या करना है भाई, यहां पर आपको ज्यादा बोलना है। ज्यादा बोलने का फंडा है ये है, आपको ये बताना है। मैं आपसे पूछता हूं, do you help your friends, तो आप क्या यस नो में जवाब देंगे? Yes I, yes I help my friend. No, पूरा बोलो, yes I my, yes I help my friends because they are my friends and it is my responsibility to help them. When I am in trouble they help me, so if they are in trouble it is my responsibility to help them. जब मैं परेशानी में रहता हूं तो वो मेरी मदद करते हैं, और जब वो परेशानी में रहेंगे तो उनकी मदद करना मेरी जिम्मेदारी है यार। And that's why I help my friend. तो देखो मैंने आपसे क्या पूछा और आपने उसको कितने सारे आंसर्स बनाकर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ तरह तरह के आंसर्स में उसको आंसर किया है। तो जब आप इस टेक्निक को समझ गए हो ना कि आप ज्यादा से ज्यादा आंसर कर रहे हो, ठीक है ना, तरह तरह के वे तरीके अपना रहे हो, तरह तरह की टेक्निक के साथ में आंसर कर रहे हो, then you will find that कि सारी की सारी चीजें जो है बहुत ईजी है, बहुत आसान है, बहुत ज्यादा शानदार है। चलो आगे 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 बढ़ते हैं, समय कम है हमारे पास में। Can she pass this test? Yes she can pass this test, she is a brilliant girl, she can do anything. And if she can not pass, no she can not pass this test, and she's very weak and she has not studied for a long time, so I think, uh, she cannot pass this test. अब वो टेस्ट को पास कर सकती तो क्यों कर सकती और क्यों नहीं कर सकती तो उसका भी रीजन दो। तो यस नो दोनों में आंसर दो। नेक्स्ट तीसरा सेशन मैंने, तीसरा मैंने आपसे पूछा, is Ravi at home now? क्या रवि अभी घर पर है? अब भैया कौन रवि हमको नहीं पता, लेकिन हमको आंसर करना। मान लीजिए रवि आपका छोटा भाई है, है ना, और आप, मैंने पूछा is Ravi at the home now? Yeah, he's at the home now. As, uh, it is Sunday today, so he's not going, uh, he has not gone anywhere. He's at the home. Now you can meet him if you want.
मैंने तो क्या पूछा आपसे कि क्या रवि घर पर है? आपने कहा हाँ वो घर पर है, आज तो संडे है तो संडे के दिन कहीं वो जाता नहीं है तो आज तो घर पर ही है। हाँ आप मिल सकते हो चाहो तो। You got it yes sir I got it एक क्वेश्चन को आंसर करो फाइव टू सिक्स लाइन में, और अगर ज़्यादा कर सकते हो तो उस पर पूरा भाषण दे दो दस मिनट का। Yes he is at the home because today is Sunday and on Sunday he doesn't go anywhere. On Sunday he keeps watching movies, web series, you know, he keeps using cell phone, he doesn't do anything, and the long day he keeps disturbing me. Last Sunday he disturbed me and I bet him very badly. And this Sunday if he's going to disturb me again, I'm sure I'm going to beat him again. ये लो ना भाई, पूरी कथा सुना दो ना, कहानी सुना दो ना कि क्या रवि घर पर है? हाँ घर पर ही है, दिन भर टीवी देखते रहता है, वेब सीरीज देखते रहता है, मूवीज देखते रहता है। आज तो संडे हुआ, दिन भर देखेगा आज तो। लास्ट संडे उसने मुझे खूब डिस्टर्ब किया, मैंने खूब पीटा उसको, और इस संडे भी करेगा तो फिर पीटूँगा। तो भैया रवि की पूरी कहानी सुना दी हमने। This technique will somehow help a lot to speak English because what I have seen, आप देख लो ना यार, नेटिव स्पीकर्स को भी देख लो, ठीक है ना। आपका वे ऑफ स्पीकिंग अगर सुधारना है ज्यादा से ज्यादा, अगर आप चाह रहे हो कि कॉन्फिडेंट कॉन्फिडेंटली आप बोले, तो भैया ज्यादा से ज्यादा उसके लिए बोलना पड़ेगा, पूरी कथा सुनानी पड़ेगी, ठीक है। स्टोरी टेलिंग की आर्ट जिसके पास है, ठीक है। आ, आपको एक मेरा खुद की रिसर्च से बता रहा हूं मैं, हमारे पास हमने जिन भी स्टूडेंट्स को पढ़ाया है वो स्टूडेंट बहुत जल्दी english सीखे हैं जो ज्यादा बातूनी है, टॉकेटिव है। The students who are very talkative they learn very fast language, क्योंकि आप भाषा सीख रहे हो, आपका academic it does not affect your language skills. ये एक ऐसी स्किल है जो कि आप भले ही पढ़ाई में कमजोर हो तो भी सीख जाओगे, बट आप बोलने वाले होने चाहिए ज्यादातर। आपने देखा ना बहुत सारे लोग बड़े टॉकेटिव होते हैं, शुरू होते तो बंद ही नहीं होते, बंद करना पड़ता भाई बंद हो जाए यार, बस बस बहुत हो गया, बहुत हो गया, बहुत हो गया, यहाँ से डाटा वहां से डाटा, ये वो this and that. तो मैं आपको ये नहीं बोल रहा हूँ कि आपको टॉकेटिव बनना है, बट इन english स्पेशली अगर आप लर्निंग पीरियड में हो तो आपको ज्यादा बोलना है। That is the funda I am teaching. और यही टेक्निक हम हमारे ऑनलाइन क्लास में अप्लाई करते हैं, स्टूडेंट को पढ़वाते हैं, स्टूडेंट को बुलवाते हैं, उसको practice टारगेट देते हैं कि इतनी की practice करके आओ कल, अगले दिन फिर उतने की practice, फिर उसके बाद और practice टारगेट्स। तो जब ऐसे practice टारगेट्स आपको मिलते हैं, जब आप रेगुलरली सेशन को अटेंड करते हो, और 90 डेज का जो सेशन अभी हम लोग लॉन्च करने वाले हैं ट्वेल्थ ऑफ फेब से, भाई मॉर्निंग में सुबह 9 बजे से है। जो भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड हो ना, टीम से कॉन्टेक्ट कर लेना, ठीक है। टीम के कॉन्टेक्ट नंबर है six two six four five six one eight seven six, और एक नंबर है eight seven one double nine double seven eight zero two. एक नंबर है आपका Nine one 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 six nine eight zero eight, ठीक है ना। तो तीनों नंबर में से जिस भी नंबर से आपका संपर्क हो जाए, ठीक है ना, कोर्स से रिगार्डिंग पूरी जानकारी ले लेना, जो भी चाह रहे हो। मॉर्निंग में है, मैं खुद पढ़ाऊंगा। इसमें 90 डेज का सेशन है जिसमें 70 टू 75 live सेशंस आपको मिलेंगे। <clears throat> सप्ताह में 6 दिन क्लास आपका रहेगा। तो कोशिश करें अच्छे से अच्छा इंप्रूव करें, ठीक है ना, और अच्छे से अच्छा अपने आप को इंप्रूव करें। चलिए आइए थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। 5 मिनट का सेशन और हमारा बचा है, 5-10 मिनट का, तो इसको थोड़ा धमाकेदार तरीके से हम लोग practice करके बिताते हैं। चलो पूरा अटेंशन चाहिए मुझे, अटेंटिव हो जाओ सारे के सारे स्टूडेंट। तो ये समझ में आ गया ना, is Ravi at the home, तो yes Ravi is at the home, no Ravi is not at the home. Final क्या रिजल्ट निकाला हमने? एक ही चीज जो है ओवरऑल निकल के सामने आती है, and the thing is that if you speak much you will learn much. अगर आप ज्यादा बोलोगे, क्या कहा मैंने, if you, uh, if you speak much you will learn much. अगर आप ज्यादा बोलोगे तो ज्यादा सीखोगे, ठीक है ना। अगर आप ज्यादा बोलोगे तो आप ज्यादा सीखोगे। अगर आपको ऐसा लगता है कि ज्यादा बोलना है, मुझे ज्यादा से ज्यादा सीखना है, ज्यादा से ज्यादा अपने आप को इंप्रूव करना है, तो भाई ज्यादा बोलना पड़ेगा। चलो तो आ जाइए मजे के साथ शुरू करते हैं। सबसे पहले सारे के सारे स्टूडेंट पूरी तरह से अटेंटिव हो जाएंगे अपना 100% देने के लिए, because we are practicing something new today. तो आइए शुरू करते हैं। मैंने कहा वहां जाइए और उसकी मदद कीजिए, go there and help him. मैं उसकी मदद नहीं करना चाहता, I don't want to help him. मेरे पास समय है वहां जाने के लिए, I have time to go there. एक एक स्टूडेंट को ट्रांसलेट करना, मेरे पास समय है वहां जाने के लिए, I have time to go there. मेरे पास समय था वहां जाने के लिए, क्या कहोगे? I had time to go there. मैं english सीखना चाहूंगा, बोलो मैं english सीखना चाहूंगा, I would like to learn English. फिर से बोलो, मैं english सीखना चाहूंगा, I would like to learn English. मैं क्रिकेट खेलना चाहता हूं, बोलो I want to play cricket. एक एक सेंटेंस को ध्यान से बोलना, I want to play cricket. मैं वहां नहीं जाना चाहता जहां आप जा रहे हो, क्या कहोगे? मैं वहां नहीं जाना चाहता जहां आप जा रहे हो, I don't want to go there, I don't want to go there जहां आप जा रहे हो, where you are going, where you are going. मुझे बोलना पसंद नहीं है, I don't like to speak, I don't like to speak, ठीक है। अ, मुझे वहां जाना पसंद नहीं है, I don't like to go there, I don't like to go there. मैं आपकी मदद करने के लिए तै-, लिए तैयार हूं, लेकिन मेरी एक शर्त है, I am ready to help you but I have a condition. आपको रोज practice करनी पड़ेगी, you will have to practice daily. बिना practice के आप नहीं सीख सकते। क्या कहेंगे? You can't learn, बोलो फिर से, नहीं सीख सकते मतलब कोई काम कर नहीं सकते। You can't learn without, अगर विदाउट में practice लिखोगे सीई वाला नाउन तो practice आएगा, वर्ब लिखोगे तो विदाउट प्रैक्टिसिंग, बहुत सारे स्टूडेंट बोलते हैं सर विदाउट के बाद में practice लिखूं कि प्रैक्टिसिंग लिखूं? तो भैया practice भी सही है और प्रैक्टिसिंग भी सही है। प्रैक्टिसिंग लिखोगे तो ये वर्ब की तरह काम करेगा और practice लिखोगे तो नाउन की तरह काम करेगा। बिना बोले आप नहीं सीख सकते हैं। हाँ, यहां वर्ब में आईएनजी लगेगा। Without speaking you can't learn, या फिर you can't learn without speaking, you can't learn without speaking. फिर से बोलो, you can't learn without speaking. आपको वहां जाना चाहिए, you should go there. आपको यहां आना चाहिए, you should come here. आपको sentences बनाने चाहिए, you should make sentences. मुझे sentences बनाने की जरूरत है, I need to make sentences. मैं sentences बनाने के लिए तैयार हूं, I am ready to make sentences. मैं वहां जाने के लिए तैयार हूं, I am ready to go there. क्या वहां जा सकते हो, can you go there. क्या वहां जाओगे, will you go there. क्या वहां जा रहे हो, are you going there. क्या आप इस काम को कर रहे हो, are you doing this work. क्या यह आपका है, is this yours. हाँ ये मेरा है, yes this is mine. मुझे जाने दो, let me go. मुझे यहाँ आने दो, let me come here. मैं english सीखना चाहूंगा, I would like to learn English. मुझे english सीखने की जरूरत है, I need to learn English. आप english क्यों पढ़ा रहे हो, why are you teaching English. ठीक है, आप english क्यों पढ़ा रहे हो, क्या कहेंगे, why are you teaching English. आप english क्यों पढ़ाते हो, why do you teach English. क्या आप पढ़ाने के लिए तैयार हो, are you ready to teach. फिर से बोलो, क्या आप पढ़ाने के लिए तैयार हो, are you ready to teach. क्या आप यहाँ आने के लिए तैयार हो, are you ready to come here. हाँ मैं यहाँ आने के लिए तैयार हूँ, yes I am ready to come here. फिर से बोलो, yes I am ready to come here. मैं वहां नहीं जाना चाहता, I don't want to go there. फिर से बोलो, मैं वहां नहीं जाना चाहता, I don't want to go there. क्या आप वहां जाना चाहते हो, do you want to go there. फिर से बोलो, क्या आप वहां जाना चाहते हो, do you want to go there. हाँ मैं वहां जाना चाहता हूं, yes I want to go there. वहां जाइए, गो there. यहां आइए, कम here. English सीखिए, Learn English. English बोलिए, speak English. मैं english बोलना नहीं चाहता, I don't want to speak English. मैं आपकी मदद नहीं करना चाहता, I don't want to help you. क्या आप मेरी हेल्प करना चाहते हैं, do you want to help me. क्या आप कुछ इनोवेटिव करना चाहते हैं, क्या आप कुछ इनोवेटिव करना चाहते हैं, बताइए। Do you want to do something innovative, do you want to do something innovative. हाँ जी, मैं कुछ नया करना चाहता हूँ, लेकिन उसको करने के लिए मेरे पास ना तो टाइम है ना ही पैसा है। क्या कहोगे, yes I want to do something innovative but for doing that I have neither time, <clears throat> sorry, I have neither time nor money. मेरे पास ना तो समय है ना ही पैसा है। I have neither time nor money. <clears throat> अगर कुछ करना है तो मनी की जरूरत नहीं है, समय देना पड़ेगा आपको। If you have to do something, money is not required, you have to put time. और समय में भी अपना शत प्रतिशत समय, and in time specially 100% time. क्या आप अपना समय देने के लिए तैयार हैं? Are you ready to give your time? जी हाँ मैं तैयार हूं, yes I am ready to give my time. तो हो जाइए तैयार कुछ नया करने के लिए। So get ready to learn something new. Get ready से याद आया, जो भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड है, मिलता हूं मैं आप सभी को 90 डेज वाले कोर्स में। यह है ट्वेल्थ फेब से स्टार्ट होने वाला बहुत ही शानदार जानदार कोर्स। मॉर्निंग में नाइन ओ क्लॉक से स्टार्ट होगा। और कोर्स रिगार्डिंग कोई भी जानकारी चाहिए, feel free to contact our team. I have already given you the contact number of our team. ये रहा है कॉन्टैक्ट नंबर, ठीक है, या फिर इस नंबर पे कर सकते हैं आप कॉल सिक्स नाइन एट जीरो एट, या फिर eight six two six four five six one eight seven six eight seven one double nine double seven eight zero two nine one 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 six nine eight zero eight. जिस भी नंबर पर कॉल करना चाहे, कोर्स रिगार्डिंग पहले पूरी जानकारी लो। ट्वेल्थ फेब से बैच स्टार्ट हो रहा है, मंडे से, ये मंडे के अगले मंडे से बैच स्टार्ट होगा, है ना। बहुत ही शानदार जानदार बैच है। और सबसे अच्छी बात यह है कि सिक्स फेब तक इसमें ऑफर है। जैसे आज चार तारीख हो गई है, तो कल और परसों, ठीक है ना, मंडे और ट्यूसडे दो दिन इसमें ऑफर है, जिसमें आपको कुछ वन नाइन नाइन रुपीस में रहेगा। फिर इसके बाद इसका प्राइस सीधा बढ़ेगा टू फाइव डबल जीरो पर, ठीक है। और मैंने बोला बढ़ेगा मतलब वन हंड्रेड परसेंट शत प्रतिशत बढ़ेगा ही फिर, ठीक है ना। तो देख लेना, अगर कोई इंटरेस्टेड हो सीट बुक करवा लेना अपनी। चलो बाकी के स्टूडेंट्स, मिलता हूं मैं आप सभी से कब, अगले संडे को। हाँ हाँ, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताना भूल गया मैं। पांच स्टूडेंट कौन कौन है? हम्म, जो पांच स्टूडेंट है जिनको इस वीक जो है प्राइस मिल रहा है, प्राइस से मेरा आशय है इनको बुक का पीडीएफ मिलेगा। उनमें सबसे पहले है हमारे सामने देशराज सिंह, देशराज सिंह, देशराज जी बधाई हो। दूसरे नंबर पर है संध्या रानी। तीसरे नंबर पर हमारे साथ हैं Shampa Agarwal, S A M P A, Shampa Agarwal. इसके बाद नेक्स्ट नंबर पर है शंपा अग्रवाल के बाद में कोमल गौतम, कोमल गौतम, ठीक है। और नेक्स्ट है संजय चौहान, संजय चौहान। भैया ये वो स्टूडेंट्स हैं जो टीम ने सिलेक्ट किए हैं। आ, आपकी ग्रुप एक्टिव, आपकी एक्टिविटीज जो हमारे चैनल पर होती है, जो आप चैनल पर हमारे वीडियोस देखते हैं, उन पर कमेंट करते हैं, उसके आधार पर हम हर वीक पांच स्टूडेंट को सिलेक्ट करते हैं। ये पांच स्टूडेंट के साथ क्या होगा वो देख लो। आप चाहें तो जो भी लाइव कोर्सेस है उनको छोड़कर कोई सा भी कोर्स persona इंस्टीट्यूट का बाय करोगे रिकॉर्डेड सेशन वाला, तो उस पर फिफ्टी परसेंट आपको डिस्काउंट है। अगर वो कोर्स हजार रुपए का तो आपको पांच सौ रुपये मिल जाएगा। दूसरा एडवांटेज ये है कि आप अगर चाहें तो किसी भी persona इंस्टीट्यूट की न्यू लॉन्च बुक का पीडीएफ अगर अपने व्हाट्सएप पे मंगवाना चाहते हैं तो आप बिल्कुल मंगवा सकते हैं। उसके लिए आपको इस नंबर पर कांटेक्ट करना होगा, nine one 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 six nine eight zero eight. इस नंबर पर आप जो है, जिस नाम से ये नाम मैंने जो लिखे हैं, जिनसे आपने यूट्यूब पर आईडी बनाई है, उसके स्क्रीनशॉट लेकर इस नंबर पर व्हाट्सअप कर दो, ठीक है। आपको हमारी टीम जो है पीडीएफ दे देंगी। और बाकी के स्टूडेंट्स को मैं मिलूंगा कब?
सैटरडे को, और जो स्टूडेंट इवनिंग का बैच अटेंड कर रहे हैं सेवन थर्टी वाला, उन सबको कल शाम में मिलूँगा मैं। जो मॉर्निंग का अटेंड कर रहे हैं उनको मॉर्निंग में मिलूँगा, और जो नया बैच नाइन्टी डेज वाला अटेंड करने वाला है, सॉरी थ्री मंथ्स वाला अटेंड करने वाले हैं, ये ट्वेल्थ फेब से स्टार्ट हो रहा है English विद खुशी एप्लीकेशन पर। भाई बहुत ही शानदार जानदार तरीके से बैच स्टार्ट हो रहा है, और ये हमारी न्यू एप्लीकेशन है English विद खुशी। बहुत सारे स्टूडेंट ने इसको इंस्टॉल नहीं किया है, अभी कुछ लोगों के पास तो पुराना एप्लीकेशन ही है, तो वो भी एप्लीकेशन अभी भी है, पुराने वाला भी है, लेकिन ये नया हमने अभी लॉन्च किया है, ठीक है। चलिए, तो आप लोगों से मिलता हूं मैं कब, सैटरडे को, और कल शाम की क्लास में। जिन्होंने सेशन को लाइक नहीं किया फटाफट फटाफट जल्दी से लाइक कर दो, ठीक है। चलो tata bye, good night, good night, good night, good night, good night to all, bye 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 bye. Okay.